नमस्कार, 14 जून 2023 को हमारे क्लिनिक में हमने सबसे पहला वमन किया। पंचकर्म जो हमारा सेंटर है मुंबई दादर में, उस पेशेंट का नाम था मिस्टर महेंद्र। और 7 अगस्त 2024 को हमने हंड्रेड सौवा वमन किया। पेशेंट का नाम है सुनीता महाले। तो ये जो 100 पेशेंट्स हमने वमन किए हैं, इसके ये 100 वमन करने में हमें 420 दिन 420 डेज लगे। तो इन 100 वमन में हमने क्या पाया उन पेशेंट्स के साथ, और आज हम बात करेंगे उसी के साथ 45 ऐसी कंडीशंस के बारे में जिसमें आपको वमन, पंचकर्म का जो वमन नाम का चिकित्सा है वो डेफिनेटली कराना चाहिए, जो कि उन 45 बीमारियों से आपको अच्छा खासा बाहर निकालने में मदद करेगा। पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं 45 ऐसी कंडीशन के बारे में जो कि अगर आप पंचकर्म में जो वमन नाम की चिकित्सा होती है वो कराएंगे तो अच्छा खासा आराम देखने मिलेगा। सवाल नंबर एक, अब ये वमन क्या होता है? वमन मतलब जिसमें आपको पाँच से सात दिन तक घी पिलाते हैं, लगभग दो दिन मालिश करते हैं और आयुर्वेदिक काढ़ा, दूध, फांट, जूस ये सब देके जो आपको वॉमिट करवाया जाता है आयुर्वेदिक सेंटर में, उसको हम वमन कहते हैं। स्पेशली अगर सीने के ऊपर के जितने भी डिसऑर्डर्स आप याद आते हैं या कफ रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें ये आयुर्वेद की सबसे मेन चिकित्सा या इलाज बोला गया है। तो चलिए वो 45 कौन सी बीमारियां हैं देखते हैं। बीमारी नंबर एक, पीनस। पीनस मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको बार बार साइनस रिलेटेड इन्फेक्शंस होते रहते हैं, जिन लोग को हर बार मतलब सर्दी वर्दी होती रहती है, नाक बहती रहती है, नाक ब्लॉक हो जाती है, आप दवा लेते हैं कुछ दिन आराम मिलता है पर ये रिपीटेड होते जाता है। अगर इस चीज़ से परेशान है तो वमन नाम की चिकित्सा आपको जरूर करनी चाहिए। सेकेंड बीमारी है कुष्ठ। कुष्ठ मतलब स्किन रिलेटेड अगर आपको कोई भी बीमारी, कुछ भी आपको याद आता है, चाहे वो फंगस इन्फेक्शन होता हो, चाहे वो आपको सोराइसिस जैसी तकलीफें हो, या फिर आपको आर्टिकेरियल रैशेस आते हो, आपको बहुत ज़्यादा खुजली होती हो, पस निकलता हो, रेड रेड हो जाता हो, इतना ज़्यादा खुजली होती हो कि कंट्रोल से बाहर हो जाता है, या बार बार पिंपल्स आना, ऐसे कोई भी टाइप के स्किन रिलेटेड बीमारियां हैं, चाहे वो मेलिज्मा हो या छाइयाँ पड़ना, दाग पड़ना, या पूरे स्किन पे छोटे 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 पिंपल्स जैसी चीज़ें आने लगना, उन सारी बीमारियों में वमन सबसे मेन इलाज रहेगा। चर्म रोग से परेशान है तो आपको वमन डेफिनेटली करना चाहिए। कंडीशन नंबर तीन, नवज्वर। अगर आपको बुखार और बार बार बुखार आने की आदत है कि एक बार बुखार आया था थोड़े दिनों में ठीक हो गया, फिर बुखार आया फिर ठीक हो गए, या आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि जैसे ही एक डेढ़ महीना होता है मौसम बदलता है और हम बीमार हो जाते हैं और हमें बार बार कभी हॉस्पिटल जाना पड़ता है, या आप में से ऐसे लोग जो कि एक साल में पाँच से छः बार हॉस्पिटल जाते ही हैं बुखार के कारण, तो ऐसे में अगर आप वमन कराते हैं वो पूरे का पूरा निकल जाएगा। यह है कंडीशन नंबर तीन।
कंडीशन नंबर चार जो बोला है वो है राजयक्ष्मा। राजयक्ष्मा का मतलब होता है कि कोई भी कारण से अगर आपका शरीर सूखने लग गया है, एकदम खत्म होने लग गया है कि पहले आप अच्छे खासे थे, वजन था आपका साठ सत्तर अस्सी किलो और अब आप सूखते जा रहे हो, कुछ पैंतालीस किलो पचास किलो चालीस किलो ऐसा वजन बचा है, और दिन ब दिन अगर आपका शरीर सूखने लग गया है, कमज़ोर होने लग गया है, कुछ भी आप खाते हैं वो कफ में कन्वर्ट हो जाता है, बॉडी में वेट पुट ऑन हो ही नहीं रहा है और दिन ब दिन सूखी हड्डी होते जाने, तब आपको वमन करना चाहिए। आप बोलोगे पतले पेशेंट को वमन, हमने जो हमारे क्लिनिक में सौ से ज़्यादा जो वमन कराए हैं, अब तो एक सौ चार नंबर हो गया है, उन सौ वमन में हमने मैक्सिमम पेशेंट इसी टाइप के पाए जिनका कि शरीर सूखते जा रहा है, भूख नहीं लगती, कुछ भी खाते हैं तो वो कफ बन जाता है। इस कंडीशन से परेशान लोगों का हमने ज़्यादातर वमन किया है और इससे उनकी भूख अच्छे से खुली और फिर वेट पुट ऑन करने में उनको मदद मिली। तो शरीर सूख रहा है तो भी वमन सबसे मेन चिकित्सा आपके लिए रहेगी। पांचवा और छठा नंबर आता है प्राणवायु से रिलेटेड बीमारियों के बारे में। पांचवी कंडीशन है कास और छठी कंडीशन है श्वास। तो आप में से ऐसे लोग जिनको बार बार खांसी आने की तकलीफ है, चाहे वो सूखी खांसी हो चाहे कफ निकलता हो, बार बार खांसना पड़ता है, खांस खांस के हालत खराब हो जाती है, और जिनको श्वास ब्रीदिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है कि श्वास आप ठीक से नहीं ले पाते हैं, या जो लोग बोलते हैं ना कि बहुत ही छोटी सी एकदम थोड़ी सी श्वास लेते हैं और फिर हमसे रहा नहीं जाता, जिनको ब्रीदिंग रिलेटेड या रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड कोई भी तकलीफ है या बार बार खांसी रिलेटेड तकलीफ है, ये दोनों बीमारियां होती हैं जब जब आपकी प्राणवायु बिगड़ेगी। अब प्राणवायु के ऊपर मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे Mishraveda इस चैनल पे आप Mishraveda प्राणवायु सर्च करेंगे तो एक लंबा सा वीडियो मिल जाएगा, उसकी सारी डिटेल्स एक्सप्लेन की है। तो ये दो कंडीशन अगर आपको सच में ठीक करनी है तो आपको वमन करना चाहिए। सातवीं और आठवीं कंडीशन है गले से रिलेटेड। आप में से ऐसे लोग जिनको गल ग्रह और गल गंड ऐसी दो बीमारी आयुर्वेद में बोली है। गल ग्रह मतलब जिनको बार बार गले में स्पैज्म हो जाता है, गला ऐसे लगता है ना कि चोक हो रहा है, गला हमेशा ऐसे अकड़ा हुआ है, ऐसे लोग। और जिनको गले के आसपास गांठें होने लग जाती है, या आप में से ऐसे लोग जिनका थायराइड का फंक्शन बिगड़ा हुआ है, स्पेशली हाइपोथायरॉयडिज्म जैसी बीमारियां हैं जिसमें कि थायराइड प्रॉपर फंक्शन ना करने के कारण आपका वेट पुट ऑन होते जा रहा है, आप आलसी होते जा रहे हैं। अब थायराइड की बीमारी में आपको ज़िंदगी भर गोली खानी पड़ती है, पर अगर आप चाहते हैं कि भाई हमें लाइफ टाइम गोली नहीं चाहिए, हम चाहते हैं कि नेचुरली हमारा जो थायराइड ग्लैंड है वो नेचुरल फंक्शन करे, तो उसमें हम आयुर्वेद में, क्योंकि ये सीने के ऊपर की बीमारी आती है, तो वमन नाम का इलाज आप करेंगे तो इसमें अच्छा खासा आराम आपको देखने मिल सकता है। श्लीपद, श्लीपद मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको फाइलेरिया हो जाता है, पैर बहुत मोटा हो जाता है, सूज जाता है, एक वैसी बीमारी में वमन आपके लिए बहुत अच्छा फायदेमंद रहेगा।
और दसवें नंबर की कंडीशन है प्रमेह। प्रमेह मतलब ऐसे लोग जिनको बार बार यूरिन होता है, बहुत बार जिनको पेशाब जाना पड़ता है दिन में दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस पच्चीस बार, जिनका बार बार ब्लड शुगर लेवल एलिवेटेड हो जाता है, या मॉडर्न में कई बार हम इसको डायबिटीज़ से कंपेयर करते हैं तो जिनका शुगर लेवल बहुत बार बार बढ़ जाता है। ऐसे लोग अगर चाहते हैं कि भाई इन बीमारियों को हमें जड़ से ख़त्म करना है तो आयुर्वेद में क्या है, तो इसमें जो बॉडी क्लीनिंग का सबसे मेन ट्रीटमेंट आयुर्वेद में बोला है वो है वमन चिकित्सा या फिर वमन कर्म। और फिर इसके बाद आयुर्वेद के शास्त्रकार बोलते हैं कि 11 से 14 नंबर में पेट की बीमारियां आ जाती हैं। कौन कौन सी पेट की बीमारियां? मंदअग्नि, विरुद्धाजीर्ण, विसूचिका, अलसक, ऐसी चार पेट की बीमारियों से अगर आप परेशान हैं तभी आपको वमन करना चाहिए। अब इनका क्या मतलब हुआ, क्योंकि ये तो संस्कृत वर्ड है, तो मंद अग्नि, आप में से ऐसे लोग जिनकी अग्नि बहुत ज़्यादा डाउन है, भूख ही फील नहीं होती, दिन में एक बार खा लेते हैं, चौबीस चौबीस घंटे हो जाते हैं, दो दो दिन हो जाता है, भूख नहीं लगती। हमारे पास एक झारखंड के पेशेंट है, आ, उनके साथ तो ये कंडीशन है कि उनको सात सात दिन, मतलब उन्होंने एक बार देखा कि चलो मैं कितने दिन नहीं खाऊं तो मुझे भूख नहीं लगेगी, और सात दिन तक भी उन्होंने कुछ नहीं खाया और भूख का एक सिंगल परसेंट सेंसेशन नहीं। या आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि कुछ भी, मतलब थोड़ा सा कुछ हमने जूस पी लिया, सूप पी लिया, फल का एक टुकड़ा खा लिया तो वो भी हजम नहीं होता। अगर इस टाइप का आपका पाचन एकदम ही गया गुजरा है तब आपको कोई भी चिकित्सा से पहले वमन नाम का ट्रीटमेंट सबसे ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। फिर अगली बीमारी है विरुद्धाजीर्ण। ऐसे लोग कि जो विरुद्ध आहार खाते हैं, सपोज कि आपने चाय चपाती जैसे कॉम्बिनेशन, चाय में दूध है, चपाती में आपने तेल वेल नमक डालकर रखा है, या फिर ब्रेड बिस्किट जिनको खाने की आदत है, ठीक, या फिर नमक के आइटम और दूध वूध ये सब साथ में चालू है, मिल्क शेक जैसे जिनको आइटम्स बहुत पसंद है, या शादी में गए थे और आपने पहले खाया सूप, सूप के साथ फिर पनीर वनीर रोटी सब्जी पराठा खाया और वो ख़त्म होने के बाद तुरंत एंड में आइसक्रीम खा ली, तो इतना ज़्यादा जो रॉन्ग फूड कॉम्बिनेशन है अगर आप साथ में ले रहे हैं और वो आपको हजम ना होने के कारण फूड पॉइजनिंग जैसे इश्यूज बार बार रिपीटेड होते रहते हैं। आप में से ऐसे लोग बोलते हैं थोड़ा सा भी बाहर का खा लिया तो हमारी वाट लग जाती है, ऐसे कंडीशन में आपके लिए वमन सबसे ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। फिर अगली बीमारी है विसूचिका। आप में से ऐसे लोग जिनको कि खाने के बाद पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, सुई चुभने जैसा पेन होता है, उन सारी कंडीशंस में भी आपके लिए वमन फ़ायदेमंद रहेगा। अभी चार दिन पहले ही इवन मैंने जो मेरी माता जी हैं उनका हमने वमन कराया, उनके साथ ये इश्यूज था कि वो कुछ भी खाते थे, खट्टा कड़वा पानी आता था और भयंकर पेट में दर्द होता था। कई बार इस लेवल का पेन कि उनको हॉस्पिटल भी एडमिट होना पड़ा। तो ऐसा जब अगर आपको पेन होता है तो अभी हमने उनको चार दिन पहले हमारे क्लिनिक में वमन कराया वमन से हमने क्या किया कि जो भी दोष उनको इतना पेन कर रहे थे, अच्छा खासा खट्टा कड़वा पानी निकला और वो सेटल हो गया। तो उस जैसी बीमारियों में, या फिर फोर्टीन्थ नंबर पे जो बीमारी उसका नाम है अल्सर। अभी कुछ दिनों पहले मैंने इस पे वीडियो डाला था कि अगर आपका खाना हजम नहीं होता, पेट में पड़ा रहता है और पड़े पड़े हिलता ही नहीं, मतलब खा लिया और बस वहीं पड़ा है, ना नीचे से निकल रहा है ना ऊपर से निकल रहा है, इन जैसी बीमारियों में भी जो आपका सबसे मेन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होगा वो है वमन। फिर पंद्रह और सोलहवें नंबर पे जो दो बीमारियां बोली गई हैं वो है विषपीत। आप में से ऐसे लोग जिन्होंने कुछ पॉइजनस आइटम ले लिया है या कुछ जहर वहर कोई भी कारण से पता हो के नहीं पता हो के, सुसाइड के कारण कुछ भी दुखी उखी हो के जिन्होंने विष ले लिया है, उनको वमन आयुर्वेद में बोला है कि सबसे पहले वमन कराओ। या ऐसे लोग जो कि लंबे समय से पॉइजनस आइटम ले रहे हैं। अब आप बोलोगे कौन लंबे समय तक जहरीला आइटम लेगा, बहुत से आइटम है, जैसे कि हम जो खाना खाते हैं उसमें यूरिया, डीडीटी ऐसे टाइप के आइटम है, वो विष जैसा काम करते हैं। कई सारे प्रिजर्वेटिव्स हैं जो बॉडी में एज अ विष की तरह काम करते हैं, ठीक। कई सारी ड्रिंक्स है जो हम लेते हैं और वो बॉडी में एज अ टॉक्सिन्स के रूप में काम करते हैं। तो ऐसे ये लोग की लंबे समय से ऐसी चीज़ें खाते आए हैं जो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, जंक फूड, फास्ट फूड जैसे आइटम, और वो चीज़ें अगर आपको शरीर में तकलीफ कर रही हैं तो आयुर्वेद में बोला गया है कि उसके लिए आपको वमन करना चाहिए। सत्रहवें नंबर पर एक बीमारी आती है, उसका नाम है वृद्धि। वृद्धि मतलब हर्निया रिलेटेड जिनको तकलीफ है, ये थोड़ा सा अभी कंडीशन टू कंडीशन डिपेंड करेगा कि हर्निया में करना चाहिए कि नहीं, बट आयुर्वेद में उसका वर्णन है कि हर्निया, हर्निया जैसी तकलीफों में भी वमन कर सकते हैं। आठवें नंबर पर एक बीमारी आई है जो वमन से ठीक होती है, वो है अधोगत रक्तपित्त। मतलब ऐसे लोग जिनको नीचे की तरफ से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है। अब नीचे की तरफ से ब्लीडिंग मतलब क्या, तो जिन लोगों को समझो कि गुदा द्वार जो मल मार्ग है, एनल जो रीजन है, एनल रूट, उस जगह से जिनको बार बार मोशन होता है, मतलब खून जाने की तकलीफ है ऐसे लोगों में, या ऐसी लेडीज़ जिनको बहुत ज़्यादा पीरियड मतलब पीरियड्स आते हैं और बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, बहुत बड़ी मात्रा में ब्लीडिंग होती है, तो जिन भी लोगों को नीचे की तरफ से यूरिन से, लैट्रिन से या पीरियड्स में अगर ब्लड जाना चालू हो गया है, ऐसी ब्लीडिंग को रोकने के लिए आयुर्वेद में बोला है कि वमन कीजिए। उन्नीसवें नंबर की बीमारी का नाम है मुख प्रसेक। मतलब ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा सलाइवा बनता है, मुँह, जो लोग बोलते हैं कि मुंह में ना एक पूरी लेयर से बनी हुई है, या फिर जो लोग बोलते हैं टंग के ऊपर एक बहुत बड़ा लाइन लगा हुआ है, कितना भी जीभ साफ कर ले कुछ होता नहीं, बार बार सलाइवेशन होते रहता है, मुंह का स्वाद कुछ पता नहीं चलता, हमेशा मीठा सा टेस्ट बना रहता है, उन जैसे लोग भी अगर वमन करते हैं तो ये सारी तकलीफ आपकी निकल जाएगी। अर्श मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको पाइल्स है, स्पेशली कफ रिलेटेड पाइल्स है। अब कफ वाली पाइल्स क्या होगी, तो ऐसे लोग जिनको पाइल्स होती है पर मोटे मोटे टाइप के वहाँ पे पाइल्स जो होते हैं वो होते हैं, और बार बार एनल रीजन में जिनको ईचिंग होती रहती है, खुजली जैसी तकलीफ होती रहती है, या पाइल्स के कारण जिनकी सेक्सुअल लाइफ एकदम जीरो हो गई है, उन लोगों के लिए भी आयुर्वेद में वमन चिकित्सा बोला है। और एक चीज़ बोली है रुल्लास, जिनको बार बार कुछ मिचली, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कि कुछ ऐसे अजीब सा लग रहा है, मिचली जैसे लग रहा है, उस कंडीशन में भी आयुर्वेद में वमन बोला है। ट्वेंटी सेकेंड नंबर आता है अरुचि। अरुचि मतलब जिन लोगों को खाने पीने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आता, कि कुछ भी मतलब दुनिया का कितना ही अच्छा आइटम बनाकर दे दो बट खाने खाने का मन ही नहीं करता, बिल्कुल देखने का भी मन नहीं करता, खाने की स्मेल भी जिनको बर्दाश्त नहीं होती, साथ ही साथ कुछ करने का मन नहीं करता, ऐसी कंडीशन में भी वमन आपके लिए मेन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट रहेगा। तेईसवां नंबर, ट्वेंटी थर्ड नंबर है अविपाक। अविपाक मतलब ऐसे लोग जो कि खा लिया और बिल्कुल भी उसका पाचन नहीं होता, हजम नहीं होता, मंद अग्नि से रिलेटेड है। मंद अग्नि में क्या होगा कि आपका खाना हजम होगा बट बहुत लेट होगा। अविपाक में क्या होगा कि आपने जो खाना खा लिया वो बिल्कुल भी हजम नहीं होगा, थोड़ा भी हजम नहीं होगा। इस टाइप की कंडीशन में वमन आयुर्वेद में बोला है करने के लिए। चौबीस नंबर आता है, उस बीमारी का नाम है अपची। अपची मतलब होता है कि आप में से ऐसे लोग जिनको बार बार सूजन होती है और वो सूजन शरीर में बढ़ती चली जाती है। ऐसा नहीं कि सूजन हुई, दब गई, खत्म हो गई, सूजन हो रही है और बार बार वो सूजन की ग्रोथ होती रहती है, बार बार वो सूजन का साइज बढ़ते जाता है। सपोज कि आपको अगर यहाँ सूजन हुई तो वो धीरे धीरे बढ़ती चली जा रही है। तो ऐसी बीमारियों में भी जो पहली बीमारी है वो है वमन। अब चौबीस तक हम आ गए हैं, कई सारे लोग वीडियो ऑलरेडी छोड़ के चले गए होंगे कि क्या इतना लंबा वीडियो देखते हैं, पर आप में से जो लोग अभी तक टिके हुए आप कमेंट करके बताइए कि क्या आप चौबीसवें नंबर की बीमारी तक टिके हैं या वीडियो देख रहे हैं। और चलिए आगे की और कौन-कौन सी बीमारियां हैं वो देखते हैं। पच्चीसवें नंबर की बीमारी है ग्रंथि, मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको गांठें बनती है, बार बार गांठें बनती है शरीर में किसी भी जगह पे, चाहे वो पीसीओडी की गांठ हो, चाहे लीवर में गांठ बन रही हो, कोई भी पेट में गांठ बन रही हो, जिनको बार बार ग्रंथि बनने की या फिर गांठ बनने की इश्यूज है, उसमें वमन बोला है। फिर दो कंडीशन दिमाग की बोली है जिसमें कि वमन करना चाहिए, और हमने कई पेशेंट हमारे क्लिनिक में दिमागी रिलेटेड बीमारियों में वो करके देखा है। पहली तो कंडीशन है उन्माद। उन्माद मतलब जिन लोगों को मानसिक पागलपन होता है कि जो लोग रुक नहीं सकते, कुछ ना कुछ करना है, खटपीट खटपीट ऑल द टाइम चालू है वो। और सेकंड है अपस्मार। अपस्मार मतलब जिनको कुछ समझ में नहीं आता, बस ऐसे एक जगह डले हुए हैं। तो जो भी ब्रेन रिलेटेड आपकी बीमारियां हैं, चाहे आप सुपर हाइपर एक्टिव हो गए हैं या सुपर डिप्रेस्ड हो गए हैं, कुछ भी क्लिक नहीं होता, दिमाग का कुछ ना कुछ एक नॉर्मल कंडीशन आपकी पूरी चली गई है, ऐसी दोनों की दोनों कंडीशन में आयुर्वेद में जो पहला ट्रीटमेंट है, ऑब्वियसली अग्नि ये सब अच्छी करने के बाद, वो बोला है वमन, स्पेशली अगर कफ वहाँ पे ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो। इसमें एक और चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगा। अभी मेरे पास एक पेशेंट है हैदराबाद से, हैदराबाद से वो एक फीमेल पेशेंट है और उनके साथ ऐसा है कि मतलब उनका कफ इतनी ज़्यादा में बढ़ा हुआ है ब्रेन में कि उनका ये बोलना है कि मतलब वो जब क्लिनिक में आए भी थे तो वो ऐसे थे, उनको आपका नाम क्या है, तो ऐसे करके उनका रिस्पॉन्स था, ठीक है, पूरी आंखें एकदम भरी हुई, सलाइवा गिरने जैसी कंडीशन, और उनको जो कफज उन्माद का एक विशेष लक्षण उनके अंदर था कि एक्सट्रीम सेक्सुअलिटी, एक्सट्रीम सेक्सुअलिटी मतलब कुछ भी, उनका ये बोलना था मैं लड़का देख लूँ, लड़की देख लूँ, मैं किसी को भी दे लूँ, मेरे सेक्सुअल थॉट इतने ज़्यादा आते हैं कि मुझे बर्दाश्त नहीं होते। तो बॉडी एकदम डल बट दिमाग की जो थॉट है वो एकदम एक्सट्रीम। इस तरीके की भी जो मानसिक रोग है तो उनको हमने वमन कराया था, क्योंकि आयुर्वेद में जो मानस रोग है, ब्रेन रिलेटेड बीमारियां हैं, उसमें वमन जैसी चिकित्सा सबसे इंपॉर्टेंट बोली है। अतिसार, अतिसार मतलब जिन लोगों को लूज मोशंस होते हैं। अब आप बोलोगे नीचे की बीमारी है उसके लिए ऊपर वाला वमन क्यों करना, तो स्पेशली आप में से ऐसे लोग जिनको मल में से बहुत ज़्यादा चिकटनेस जो बोलते हैं ना, बहुत चिपचिपापन निकलता है, बार बार मोशन होता है और एकदम चिपचिपा सा, जैसे कि तेल पी लिया हो, घी पी लिया हो, ऐसे निकलता है। अभी एक और झारखंड या, या रायपुर ऐसे कहीं के एक पेशेंट थे, उनका क्या इशू था कि उनका जो इंटेस्टाइन था, जो पेट के उनके मूवमेंट्स थे, इंटेस्टाइनल मूवमेंट्स जो होते हैं, वो थी ही नहीं। मतलब उनका ये बोलना था कि एक भी बार नीचे से गैस नहीं निकलती है। तो कफ बढ़ने के कारण या तो बार बार मोशन हो रहा है या बिल्कुल भी गैस पास नहीं हो रही, तो ऐसी दोनों कंडीशन में वमन करना चाहिए और हमने उनके केस में वमन बस्ती यही चीज़ की थी। शोफ, शोफ मतलब सिंपल सा, जिनको सूजन हो जाती है, जिनको बार बार शरीर में सूजन होती है, जिनको सुबह सो के उठने के बाद शरीर एकदम ऐसे सूजा हुआ लगता है, फेस सूजा हुआ लगता है, जॉइंट्स में जिनको बार बार सूजन आती है, उन्हें भी वमन करना चाहिए। फिर एक और बीमारी आयुर्वेद में बोली है जो कि रस धातु से रिलेटेड है, वो है खून की कमी। तो आप में से ऐसे लोग जो कि बार बार खून की कमी रहती है, अब कई पेशेंट हमारे पास है जो बोलते हैं कि हमारा हीमोग्लोबिन रिपोर्ट सब कुछ नॉर्मल है बट कभी भी सात या आठ के ऊपर जाता ही नहीं, हम सप्लीमेंट्स ले लेके थक जाते हैं, सब कुछ करते हैं, हमें कोई ऐसी बीमारी भी नहीं है, जेनेटिक बीमारी बीमारी, बट हमारा हीमोग्लोबिन कभी भी सात आठ या बहुत हुआ तो नौ उसके ऊपर नहीं जाता। तो पांडु, उसे हम संस्कृत में पांडु रोग बोलते हैं, पांडु बीमारी, जो पांडव थे उनके जो पिताजी थे महाराजा पांडु, उनका शरीर पेल कलर का हो गया था, तो वहाँ से ये नाम आया है। तो जब शरीर इस तरीके का होने लग जाए कि खून बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा, एकदम पेल कलर का शरीर हो गया है कि थोड़ा सफ़ेद पीले रंग का बॉडी होते जा रहा है, स्पेशली लेडीज़ में ऐसे देखने मिलता है, उन बीमारियों में भी वमन सबसे पहला लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होगा। की बीमारी आती है उसका नाम है मुखपाक। मुखपाक मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको बार बार मुंह में छाले आते हैं और वो छाले जाते ही नहीं, ठीक इस टाइप का। कई बार कैसे होगा कि नॉर्मली आपने तीखा वीखा कुछ खा लिया, आपने विटामिन बी के कुछ कैप्सूल्स ले लिए, फॉलिक एसिड ले लिए, कुछ लेप लगाया जैसे कि खदीर है, यष्टि मधु है, उनको शहद वहद में मिलाकर वो ठीक हो गया। बट ऐसे लोग जिनको बार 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 रिपीटेड छाले होते हैं और वो छाले जल्दी ठीक नहीं होते, इस टाइप की अगर कंडीशन है तो ऐसे कंडीशन में आपको वमन सबसे मेन ट्रीटमेंट आपके लिए रहेगा। स्तन्य दुष्टि, स्तन्य दुष्टि मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको डिलीवरी हुई है प्रेगनेंसी के बाद, और डिलीवरी होने के बाद जो आपको आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं, जो बच्चे को दूध पिलाते हैं, तो आपका बच्चा वो दूध पीने के बाद उसको बार बार अगर उल्टी कर देता है, वॉमिट कर देता है, ठीक, या फिर आप बोलते हैं कि जो मिल्क निकलता है उसमें से स्मेल आती है, अगर कई बार मिल्क निकाल के हमने चेक भी किया तो उसके अंदर उसका रंग बिगड़ा हुआ रहता है या उसकी स्मेल अच्छी नहीं रहती है, या आपका मिल्क पीने के कारण अगर आपका बच्चा सूखते चला जा रहा है, तो ये सारे लक्षण हैं स्तन्य दुष्टि के, मतलब आपको जो दूध बन रहा है आपके शरीर में वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है और उसका इम्पैक्ट आपके बच्चे पे पड़ रहा है। तो ऐसे में फिर उस मदर को सबसे पहले वमन कराना चाहिए, ताकि वमन करके फिर बोलेंगे उतने दिन बच्चा क्या करेगा, तो उतने दिन उसको जो भी बाहर के मिल्क विल्क हैं, गाय का बकरी का, वो देंगे। पर एक बार अगर वो जब शुद्ध हो जाएगा तो आपका जो मिल्क है, क्योंकि आपको जितने भी दिन छः आठ महीने आप मिल्क ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाले हैं, उस कंडीशन में आपके मिल्क की क्वालिटी सुधरेगी। तो ऐसे लोग जिनको स्तन्य जो मिल्क है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं बनता, उन्हें वमन करना चाहिए। अर्बुद, अर्बुद मतलब ऐसे ट्यूमर्स, ऐसी गांठें जो कि मतलब हील ही नहीं होती, बहुत बड़ी बड़ी टाइप, छोटी छोटी गांठें नहीं, बहुत बड़े टाइप की जो ट्यूमर्स फॉर्मेशन बॉडी में होते हैं, उन सारी कंडीशन में आयुर्वेद में वमन बोला है। फिर थर्टी थर्ड नंबर पे आता है विदारिका। विदारिका बीमारी जिनको ग्रॉइन रीजन जो है आपके जननांग जो मेल्स में जो टेस्टिकुलर एरिया है, उस ग्रॉइन के आसपास के जो रीजन है वहाँ पे जिन लोगों को बार बार सूजन हो जाने की तकलीफ होती है, ठीक है। आज के ज़माने में जैसे हमें बहुत बार वेरिकोसिल जैसे जो पेशेंट्स मेल में देखे जाते हैं, सो ऐसे पेशेंट जिनको वेरिकोसिल है और मतलब उनको बहुत ज़्यादा दूध, दही, बहुत ज़्यादा मीठा खाने की आदत रही है, दिन में सोने की आदत रही है, या ऐसे पेशेंट जो बोलते हैं ना कि उनका स्पर्म जो है उसकी मोटिलिटी बहुत कम है, ठीक है, जो शुक्र निकलता है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा निकलता है या गांठें उसमें मतलब थक्के होते हैं, इस टाइप की कंडीशन रहेगी तो भी वमन आपके लिए ज़्यादा सुटेबल ट्रीटमेंट रहेगा। थर्टी फोर्थ आता है मेदो रोग। अभी कल ही हमारे पास दो बच्चे आए थे, एक की उम्र थी पंद्रह, एक थे इक्कीस, और अच्छा खासा मतलब अस्सी नब्बे नब्बे किलो का वेट था और हाइट भी कुछ खास नहीं थी, बट वजन पूरा ऐसा थुलथुला। जो पंद्रह साल का उसमें लड़का था उसको तो डायबिटीज़ भी था, टेन दस के ऊपर उसका H B A one C था। सो जिनमें से आप लोग से जिनको बहुत मोटापा है, जो जन्म से ही थोड़े मोटे नेचर के हैं, या जिनका वेट पुट ऑन बहुत बार बार जल्दी जल्दी होता है, फैट लॉस नहीं कर पाते, या बहुत ज़्यादा फैटी लोग हैं, ऐसे लोगों को भी आयुर्वेद में, क्योंकि एक्स्ट्रा चर्बी कफ बढ़ने के कारण होती है, तो वमन बोला है। नेक्स्ट बीमारी बोली है हृदय रोग, हार्ट रिलेटेड डिसऑर्डर्स जो है स्पेशली कफ के कारण, तो वमन करना चाहिए। अब सवाल उठेगा हार्ट की बीमारी में तो वमन मना भी है, फिर वो डिपेंड करता है कंडीशन में। जैसे आज हमने सुबह जिस पेशेंट को वमन कराया क्लिनिक में, उनको वो नेवी में है, कंटिन्यू ट्रैवल करते रहते हैं, उनको हार्ट की तकलीफ थी। अभी पंद्रह दिन पहले एक बोरीवली की पेशेंट है, फीमेल पेशेंट, उनको फुल बॉडी स्किन की तकलीफ है, उनके हार्ट में स्टंट है, फिर भी हमने उन्हें वमन कराया था। उनका सरनेम मिसिस सेठ ऐसे करके उनका सरनेम है। तो ऐसी कंडीशंस में कि हार्ट की बीमारी है बट उस पेशेंट को अगर वो वमन के उसके लक्षण हैं कि उसको उल्टी होती है, खट्टा कड़वा पानी ये सब आता है, और उसको उसकी बॉडी मतलब इतनी स्ट्रांग है कि वमन जैसे ट्रीटमेंट झेल सकती है, तो डेफिनेटली वमन हम उन्हें कराते हैं। क्योंकि हार्ट के चाहे वात हो, पित्त हो, कफ हो, सारी बीमारियों में सबसे पहला ट्रीटमेंट वमन बोला है। डेफिनेटली उसको घी भी पिला के उसके बॉडी को रेडी करके क्लियर करने के लिए बोला है। थर्टी सिक्स नंबर, चित्त विभ्रंश। चित्त विभ्रम या चित्त विभ्रंश, ऐसे लोग जिन लोग का जो मन है एक जगह टिकता नहीं है, ऑल द टाइम खटपिट खटपिट, जिनको बहुत ज़्यादा पैनिक होते हैं, बहुत जल्दी एनजाइटी जैसे इश्यूज हो जाते हैं, या जिनका मन है ना बोलते हैं एक जगह टिकता नहीं, मतलब हमें फोकस करना है बट कुछ नहीं, कुछ ना कुछ खटपिट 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 चालू है और हम परेशान हैं, क्या करें कि मूड को हम स्टेबल नहीं कर पा रहे। ऐसी सारी कंडीशंस में आयुर्वेद में वमन करना चाहिए। किन रिलेटेड बीमारी आती है? पहला है विसर्प और दूसरा है विद्रधि। विसर्प मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको हर्पिस रिलेटेड इन्फेक्शंस हो जाते हैं, जिनको नागिन मराठी में हम कई बार बोलते हैं, तो विसर्प के जो इन्फेक्शन है कई बार फेस पे होता है, आंखों के आसपास, कई बार आप देखोगे एकदम पतली सी यहाँ पे लेयर होती है। जो बीमारी बहुत सांप की तरह एकदम रैपिडली फैलती है, स्किन रिलेटेड बीमारियाँ कि एक दिन हुआ नहीं और पूरे शरीर में रैपिडली फैल गई, तो उन बीमारियों में वमन आयुर्वेद में बोला है। और फिर जिन लोगों को बार बार पस के फॉर्मेशन होता है, जैसे कि सपोज आपको चोट लग गई और वहाँ पे पस बन गया, या कोई पुराना इन्फेक्शन है जिसमें पस का फॉर्मेशन हो रहा है और बार बार कोई एक इन्फेक्शन हुआ है जिसमें बार बार पस फॉर्मेशन हो रहा है। लेडीज़ में जो ब्रेस्ट होता है वहाँ पे कई बार उनको बार बार पस के फॉर्मेशन होने लग जाते हैं। सो, जिन भी लोगों को पस फॉर्मेशन बॉडी में, मवाद पस जिसको बोलते हैं, वो बार बार बनता है, उन सारी कंडीशन को अगर जड़ से ख़त्म करना है तो वमन नाम का पंचकर्म करना चाहिए। थर्टी नाइन्थ बीमारी जो आयुर्वेद में बोली है वमन के लिए वो है पूतिनासा। मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको नाक से कुछ ना कुछ ड्रॉप तो गिरता ही है, उसमें से बहुत गंदी स्मेल आती है। मत अभी हमारे पास परसों पुणे से एक पेशेंट आए थे, उनको डायबिटीज़ था, उनका ये बोलना था कि जब भी नाक से कुछ निकलता है ना, इतनी गंदी स्मेल आती है कि मुझे खुद को बर्दाश्त नहीं होती। ठीक, तो जिनको नाक से बहुत ही गंदी स्मेल आती है, बहुत ही मतलब खुद भी उनको स्मेल नाक की बर्दाश्त नहीं होती, उस बीमारी को जड़ से ठीक करने के लिए आयुर्वेद में वमन बोला गया है। चालीस नंबर की बीमारी है कंठपाक, जिनको गले में बार बार इन्फेक्शन होके बार बार टॉन्सिलाइटिस जैसी बीमारियां होती है, बार बार छाले हो जाते हैं गले में, या जो लोग बोलते हैं कि हमें बार बार गला खराब होते रहता है, वहाँ कुछ ना कुछ तकलीफ होती रहती है, चाहे वो बच्चे हो या बड़े, उन दोनों लोगों के लिए वमन सूटेबल रहेगा।
फोर्टी वन बीमारी है कर्णश्राव। कर्णश्राव मतलब जिनको कान से बार बार पस का डिस्चार्ज होते रहता है, कान में बार बार पस का फॉर्मेशन होते रहता है और बार बार वो परेशान रहते हैं कि यार कान के इन्फेक्शन ही हमारे ख़त्म नहीं होते, ठंडा पानी पी लिया पस हो गया, कुछ एसी पंखे में बैठ गए पस हो गया, कुछ दूध पी लिया पस हो गया। तो जिनको बार बार कान में पस होते रहता है उनके लिए वमन सूटेबल है। नेक्स्ट बीमारी है अधिजीविका। अधिजीविका मतलब जिनको जीभ के ऊपर कोई भी चीज़ की एक्स्ट्रा ग्रोथ होने लग जाती है, या जीभ के जिनको जीभ का भी जो टंग के जो कैंसर होते हैं, या जीभ पे किसी भी प्रकार का एक्स्ट्रा अधिजीविका, अधि मतलब एक्स्ट्रा ग्रोथ जीभ के ऊपर, उस बीमारी में भी आयुर्वेद में जो पहला ट्रीटमेंट रहेगा शोधन के तौर पे वो होगा वमन। और लास्ट दो बीमारी है गले के, जिसके हैं गलशुंडिका करके एक बीमारी है कि जो यूवला आपका यहाँ पर होता है गले के बीच में, आप देखेंगे कि एक हल्का से ऐसे लटकता हुआ चीज़ है, उसमें जिनको बार बार इन्फेक्शन होता है, पस पड़ जाता है, या बार बार वहाँ पे उनको लाल लाल कुछ भी तकलीफ होने लग जाती है, पानी वानी नहीं पी पाते हैं वो। और सबका एक सार भाग बोले तो ऐसे लोग जिनको कि किसी भी प्रकार का कफ रिलेटेड बीमारी है उन सभी लोगों को वमन करना चाहिए। अब कफ रिलेटेड बीमारियां क्या हो सकती हैं, आज के ज़माने से बात करें तो किसी भी प्रकार का आपको ब्लॉकेज है, किसी भी प्रकार की एक्स्ट्रा ग्रोथ हो रही है, या किसी भी प्रकार सा जो कहीं पे ट्यूमर फॉर्मेशन हो रहा है, पीसीओडी जैसी बीमारियां हैं, या फिर आपको कहीं सपोज की fatty liver जैसी बीमारियां हैं, बार बार एसिडिटी, खट्टा कड़वा पानी आना, जलन होना, किसी भी प्रकार का डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज हैं, उन सारी की सारी बीमारियों को आयुर्वेद में कफ जैसा शोधन करने के लिए बोला है। अब कुछ सवाल उठेंगे कि ये कैसे किया जाता है, क्या किया जाता है, और ज़्यादा डिटेल्स आपको देखनी है तो अभी मैंने पिछले फरवरी के महीने में मैंने खुद का वमन किया था, उसका लिंक हम कमेंट बॉक्स में आपको दे देंगे, वो वीडियो देख सकते हो कि वमन एग्जैक्टली प्रोसीजर होता क्या है, कैसे किया जाता है। ध्यान रखिए इस वीडियो में जो भी बीमारियां बताई गई हैं उसमें कोई भी ट्रीटमेंट करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि जो भी पंचकर्म के ट्रीटमेंट है वो पर्सन टू पर्सन या कंडीशन टू कंडीशन वेरी करता है। ठीक, तो आप में से कितने योद्धा हैं जिन्होंने लास्ट तक ये वीडियो देखा, या ऐसी कौन सी बीमारियां जो आपको पहली बार पता चली कि अरे आयुर्वेद में ये सब भी बोला है और उसके लिए मतलब इतनी सारी बीमारियों को हम वमन करके ठीक कर सकते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में सजेशन आपके दे सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।